Hey guys, welcome to Success Galore. Success Galore में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम इस वीडियो में क्या करेंगे, आज हम आज के दिन के यानी कि 17 फरवरी के Daily Current Affairs करेंगे। बट बिफोर we begin, आपके लिए आज एक क्वेश्चन है, who is the governor of Puducherry? Puducherry के गवर्नर कौन है? आपके ऑप्शन ये हैं। Answer me in the comment section और आपको इसका आंसर मिल जाएगा इस वीडियो में। गाइज, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया then please subscribe the channel and hit the bell icon. चलिए आज के मोटिवेशन के साथ शुरुआत करते हैं। आज का मोटिवेशन क्या है? The struggle you are in today is developing the strength you need for tomorrow. आप आज जिस स्ट्रगल में हैं, जिस किसी भी स्ट्रगल में हैं, वो क-, वो क्या कर रहा है, वो जो आपको आने वाले कल में जो आपको ताकत चाहिए होगी वो आपकी वो ताकत को डेवलप कर रहा है। चलिए आज के पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, who was appointed as the first female and first African head of W T O, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। विश्व व्यापार संगठन की पहली मह-, पहली महिला और प्रथम अफ्रीकी प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आपके ऑप्शन ये हैं और करेक्ट आंसर है इसका option number A, Ngozi Okonjo Iweala. ठीक है, इनको अपॉइंट किया गया है डब्ल्यू टी ओ के हेड के रूप में। ये है वो, और ये द हिंदू का आर्टिकल है, आप इससे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। No, Donald Trump has proposed 30% of which territory be annexed to Israel. Donald Trump ने इजराइल को किस क्षेत्र का 30% क्षेत्र प्रस्तावित किया था? ये रहे आपके ऑप्शन और इसका करेक्ट आंसर है option number A, West Bank. जो अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति थे डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने अपने ड्यूरेशन में ऐसा किया था। अब जब जो बाइडेन आ गए हैं, जो कि अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति हैं, तो उन्होंने जो डोनाल्ड ट्रंप ने प्रस्ताव पारित किया था उसको, उसको रिजेक्ट कर दिया, उसको जैसे पहले था वैसा ही कर दिया। ये द हिंदू का आर्टिकल है, आप इसे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। अगर बात इसराइल की हो रही है और वेस्ट बैंक की हो रही है, चलिए एक बार मैप पर देख लेते हैं इसको। ये है हमारा प्यारा भारत और ये है इसराइल। चलिए इसको थोड़े बड़े मैप पर देखते हैं। तो ये पूरा इसराइल है, राइट, और जो वेस्ट बैंक है वो ये एरिया वेस्ट बैंक, इसका 30% एरिया डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल को, अ, देने की बात कही थी। ठीक है, और अगर इसराइल की बात हो रही है तो यहाँ के जो पीएम है वो हैं बेंजामिन नेतन्याहू, और जो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं वो हैं र्यूवेन रेवलिन। ठीक है, और यहाँ की कैपिटल क्या है? अकॉर्डिंग टू इसराइल जेरूसलम वहाँ की कैपिटल है, but according to India and many other country Tel Aviv यहाँ वहाँ की कैपिटल है, यानी कि इसराइल की कैपिटल तेल अवीव है। ठीक है, क्योंकि जो भारतीय दूतावास है वो भी तेल अवीव में ही है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। और ये जो एरिया है, एक मिनट, जो ये एरिया है ये पता है ये कौन सा सी है? ये डेड सी है।
ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। Bangladesh authorities sent a fourth group of Rohingyas refugees from Myanmar to which which newly developed island in Bay of Bengal. Bangladesh के अधिकारियों ने म्यांमार से रोहिंग्या शरणार्थियों को चौथा का चौथा समूह बंगाल की खाड़ी के किस नए विकसित द्वीप पर भेजा है? ये रहे आपके ऑप्शन और इसका करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भसनचार। भसनचार जो आइलैंड है उस पर बांग्लादेश ने जो रोहिंग्या रिफ्यूजीज थे उनको भेजा है। ये द हिंदू का आर्टिकल है, आप इसे गो थ्रू कीजिए। चलिए एक बार बांग्लादेश को मैप पर देख लेते हैं। ये हमारा प्यारा भारत है और ये बांग्लादेश है। अगर भसनचार आइलैंड की बात करें तो ये जो ये जो आइलैंड है ये भसनचार है। चलिए इसको थोड़े बड़े मैप पर देखते हैं। ये जो आइलैंड है ये भसनचार आइलैंड है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। व्हाट, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is the scientific name of Indian Covishield vaccine? भारतीय कोविशील्ड वैक्सीन का वैज्ञानिक नाम क्या है? जो भारतीय कोविशील्ड वैक्सीन है यानी कि जो कोविशील्ड वैक्सीन है वो बनाया किसने है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और भारत बायोटेक ने मिलकर इसको बनाया है। और इसका ये रहे आपके ऑप्शन और इसका करेक्ट आंसर है option number D, A Z D one triple two vaccine is the scientific name of Indian Covishield vaccine. ये द हिंदू का आर्टिकल है, आप इसे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और आज का क्वेश्चन है जो मैंने आपसे पूछा था, who is the governor of Puducherry? Puducherry के राज्यपाल कौन है? ये रहे आपके ऑप्शन। अगर आपने अभी तक Current Affairs फॉलो किए हैं तो किरण बेदी अगर आप आंसर दे रहे हैं तो आपका आंसर गलत है। किरण बेदी को कल राष्ट्रपति ने तत्कालीन प्रभाव से वहां के राज्यपाल के पद से हटा दिया है और जो तेलंगाना के राज्यपाल हैं डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन, उन्हें अतिरिक्त प्रभार दिया है कहाँ का? पुडुचेरी के गवर्नर का। ठीक है, अगर हम पुडुचेरी की बात करें तो ऐसा क्यों हुआ? जो वहाँ के सीएम थे बी नारायण सेमी, और वो गए थे राष्ट्रपति के पास, हमारे देश के राष्ट्रपति जो कि रामनाथ कोविंद जी हैं उनके पास गए थे और उन्होंने बोला था कि किरण बेदी जी को वहाँ से हटाइएगा क्योंकि वो जो वेलफेयर स्कीम्स हैं उनमें उनको अप्लाई करने में काफ़ी देरी कर रही हैं। ठीक है, तो जो डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन हैं जो कि तेलंगाना के गवर्नर हैं उनको ये प्रभार दे दिया गया। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये द हिंदू का आर्टिकल है, ये टाइम्स ऑफ इंडिया का आर्टिकल, आप इससे गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न है, in which state Maa scheme has been launch to provide meals rupee at rupees five to poor people. गरीब लोगों को भोजन उपलब्ध कराने के लिए किस राज्य ने माँ योजना शुरू की है? ये रहे आपके ऑप्शन और इसका करेक्ट आंसर है option number C, West Bengal. West Bengal की जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, उन्होंने ये स्कीम लॉन्च की है। अगर हम इस स्कीम की बात करें तो ये पाँच रुपए में जो पुअर पीपल हैं उनको मील प्रोवाइड करेंगी। ठीक है, ये ये आपका आर्टिकल है द हिंदू का, आप इसे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। अगर हम वेस्ट बंगाल की बात कर ही रहे हैं तो वहाँ के गवर्नर कौन है? वहाँ के गवर्नर हैं जगदीप धनखड़ और कोलकाता वहाँ की कैपिटल है। चलिए अगला प्रश्न है, in which city first route of water metro project has been inaugurated? किस शहर में वाटर मेट्रो परियोजना के पहले रूट का उद्घाटन किया गया है? ये रहे आपके ऑप्शन और इसका करेक्ट आंसर है option number C Kochi. Kochi जो कि केरला में आता है, वहाँ पर वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है। ये है पिनरई विजयन। अगर हम केरला की बात कर रहे हैं तो केरला के जो गवर्नर हैं वो है आरिफ मोहम्मद खान और तिरुवनंतपुरम वहाँ की कैपिटल है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। बट बिफोर दैट हम केरला को भारत के मैप पर देख लेते हैं। ये केरला है और ये हमारा प्यारा भारत है। चलिए केरला को थोड़े बड़े मैप पर देखते हैं। ये केरला है और ये देखिए ये कोची है जहाँ पर फर्स्ट वाटर मेट्रो का जो रूट है वो पिनरई विजयन द्वारा उसकी शुरुआत की गई है। चलिए इनॉग्रेट किया गया है। अगला प्रश्न है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, recently which of the following celebrated its seventy fourth foundation day? हाल ही में निम्नलिखित में से किसने अपना चौहत्तरवां स्थापना दिवस मनाया है? ये रहे आपके ऑप्शन और इसका करेक्ट आंसर है option number A Delhi police. Delhi police ने अपना चौहत्तरवां दिवस 16 जनवरी को मनाया है। 16 जनवरी 1948, 1946 में बेसिकली इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। तो 1946 से ही ये चौहत्तरवां स्थापना दिवस उसे मना रहे हैं। अगर हम दिल्ली पुलिस की बात करें तो यहाँ का जो मोटो है वो है शांति सेवा न्याय, और जो यहाँ के हेड हैं यानी कि जो कमिश्नर हैं वो है एस एन श्रीवास्तवा। अच्छा, अगर दिल्ली पुलिस है तो ये दिल्ली स्टेट के अंदर नहीं आती है, मतलब दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनके अंदर नहीं आती है, ये आती है होम मिनिस्ट्री के अंदर, जो कि अमित शाह हैं होम मिनिस्टर अभी। चलिए, ये ऑल इंडिया रेडियो का आर्टिकल है और ये अमित शाह जी का ट्वीट है, आप इसे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, the United Nations Capital Development Fund यानी कि UNCDF has appointed dash as its executive secretary recently. संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष ने हाल ही में किसको अपना कार्यकारी सचिव नियुक्त किया है? ये रहे आपके ऑप्शन और करेक्ट आंसर है इसका प्रीति सिन्हा। प्रीति सिन्हा को अपॉइंट किया है यूएनसीडीएफ ने अपना नया एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी जनरल, ठीक है, सेक्रेटरी, एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी। अब अगर आप कहेंगे कि जो प्रीति सिन्हा है ये नाम से इंडियन लग रही है, तो ये इंडियन नहीं है, इनके पास जो नागरिकता है वो यूएस की है, लेकिन हाँ ये इंडियन ओरिजिन है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, HCL Tech has an agreement with which among the following to boost capabilities in cyber security. HCL ने साइबर सुरक्षा में क्षमताओं को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ समझौता किया है? ये रहे आपके ऑप्शन और इसका करेक्ट आंसर है, सॉरी, इसका करेक्ट आंसर है आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर के साथ एचसीएल टेक ने क्या किया है, समझौता किया है, जिससे कि उसकी साइबर सिक्योरिटी में बूस्टअप मिले, जो वहाँ की कैपेबिलिटी है उसमें स्ट्रेंथ मिले। ये द मिंट का आर्टिकल है, आपसे एक बार गो थ्रू जरूर कीजिएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। So guys this is the end of this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, then please like the video and share the video. And guys अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया then please subscribe the channel and hit the bell icon. Guys मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। एंड गाइज पास में कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है तो आई होप, uh, मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद इसमें बैकग्राउंड नॉइज आ रहा होगा, सो प्लीज़ इग्नोर दैट। चलिए मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, God bless you all.